विटामिन C जिसे हम एसकॉर्बिक एसिड भी कहते हैं ये शरीर में टिशू रिपेर और हीलिंग के लिए बहुती ज़ादा ज़रूरी होता है ये कॉलेजन प्रोटीन बनाने में मदद करता है जो शरीर की सभी टिशू को स्ट्रेंथ यानि की ताकत प्रोवाइड करता है विटामिन C का होता है जिससे कि हमारी नई स्किन, टेंडन, लिगामेंट्स या ब्लड वैसल्स जो बनती है वो मजबूत बनती है विटामिन C एक एंटी ऑक्सिडेंट एजेंट भी होता है जिसके कारण शरीर काफी बिमारियों से बचा रहता है जैसे कि कॉमन कोल्ड, कैंसर, हार्ट की बिमारियां या फिर कैटरेक्ट इससे पहले हमने विटामिन D के बारे में बात करी थी और आपको बताया था कि विटामिन D सूरे के क्रिणों से मिलता है लेकिन विटामिन C के साथ ऐसा नहीं है, ये हमें food sources से ही मिल सकता है ये खटे फल और सबजियों में मिलता है, सबसे ज्यादा ये आमला में पाया जाता है इसके अलावा संत्रे, नीबू, मौसमी, इनमें भी ये अच्छी मातरा में मिलता है मार्केट में विटामिन C की टैबलेट्स भी आती है, लेकिन हम सलहा देते हैं कि आप इसे natural sources जैसे fruits और vegetables से ही ले विटामिन C हमारे immune system को strong रखता है और हमें infection से बचाता है अगर आप ऐसी health information एक या दो मिनिट में regularly चाहते हैं, तो चैनल को subscribe करना ना बोले हमारी सेवाओं के बारे में अधिक जानने के लिए आप हमारी website विजिट कर सकते हैं patient के दुआरा दिये गए reviews को देख सकते हैं और अगर अपनी bone और joint problem के लिए कोई expert advice चाहते हैं, तो website पर दिये गए form को fill कर सकते हैं या आप directly whatsapp message भी कर सकते हैं कर सकते हैं